तो बच्चों हम करने वाले हैं हमारा थर्ड कोश्चन जो की बड़ा ही इजी कोश्चन है देख लीजिए इसको यह के करें box of weight weight मतलब mass मेरा mass है वो कितना है 150 kg पर ठीक है जी एंड gravitational potential energy stored in it is equal to 14700 तो जो मिर पर gravitational potential energy है यह कितना है मेरे बच्चों 14700 बड़े प्यार से मैंने लिख लिया ठीक है अब जो height find height मुझे height निकान लिए बड़ा easy question है बच्चों यह बड़ा easy question है यहां पर देखे gravity का लिए मुझे 9.8 ठीक है तो बड़ा easy question हो जाएगा आपको पता है ग्रेविटेशनल potential energy का formula क्यों होता है MGH बहुत प्यार से आमें पता था ग्रेविटेशनल potential energy का formula होता है MGH तो देखो मास मुझे given है gravity मैं यहां से लिख लूँगा यह देखो और height निकालने और यह मुझे given है अरे कितना easy question हो गया है तो देखो मैं इसको यहीं पर solve कर लेता हूँ 14700 इकोल्स टू मास है मेरा 150 इंटू gravity है 9.8 इंटू h 10 से 10 cancel out इधर 0 आया यह इधर carry हो गया क्या बात है तो जाएगा 14700 इकोल्स टू यहां पर आ जाएगा यह कि मल्टिप्लाइगा 98 से 15 को तो जाएगा 1470 राइट इंटू h यह पूरा कड़ जाएगा कितने जाएगा 10 जा तो height कितनी आगे मेरे बच्चो 10 मीटर आगे क्या बात है क्या बात है वाव इतना easy ली आया अगर introduction नहीं देखाना है इस chapter का please I request you please आप introduction जरूर देखो more than half hour का introduction है और half hour में आपको पता है कि मैं किस तरीके से पढ़ाता हूं तो मैंने बिलकुल एक छोटे level से पढ़ाया है आप लोग को ठीक है उसमें please आप मैं request कर रहा हूं कि आप वो जरूर देखो रही कुछ रिक्वेस्ट कि आप introduction देखो और उसके बाद इस पर आओ क्योंकि आपको पता है कि सब का तरीका अलग-अलग होता है मैं एक छोटे level से पढ़ाता हूं बिलकुल ताकि सब को connect कर पाऊं मैं ठीक है तो चलो next करते हैं